कि नमस्कार प्लगिन इंडिया में फिर से एक बार स्वागत है आपका और आज हम आए हैं हीरो की एक काफी पॉपलर मॉडल के साथ जिसको कहते हैं हीरो आप्टिमा और यह उनका है एक मतलब की हाइस्पीड दो विरेंट में अवेलेबल है हाइस्पीड और लो स्पीड तो पहले शुरूवर करते हैं गाडी के बारे में कि आप क्या बढ़ी है गाड़ी के बारे में एस्थेटिक्स यानि कि दिखने में गाड़ी में काफी चेंजिस हुए हैं कलर्णाई लॉंच हुए हैं प्लास्टिक पैनल्स की जो फिनिशिंग है फिनिशिंग की क्वालिटी काफी अच्छी हुई है switches के quality जो है वो अब बढ़िया बन गई है तो यह बहुत ज़रूरी है एलेक्रिक गाड़ियों में क्योंकि आप एलेक्रिक और switches का दोनों का relation बहुत close समझते हैं बाकी ऐसी भी छोटी-छोटी mechanical चीजे हैं जैसे यह जो footrest है footrest का भी जो अंदर खुलना बंध होना काफी होना चाहिए कि एलेक्रिक गाड़ी है इसलिए बड़े sprongly brand कर दिया है एलेक्रिक यह रहे गाड़ी के पहले के मुकाबले में और यह free willing की बात होती है पहले वाले गाड़ी में friction काफी हुआ करता था इसमें friction काफी कम हो गया तो bearings की जो quality है वह भी improve कर दी गई है तो गाड़ी के sitting posture के बारे में बात करते हैं थोड़ी सी seat की उचाही जादा है Activa से भी कुछ मिली मीटर उची होगी गाड़ी तो दिक्कत होगी जब आपकी हाइट साड़े पांच फूट से नीचे है पांच फीट चार इंच ऐसे टाइप की अगर रहेगी तो आपको थोगा असा दिक्कत हो सकता है बैठने में यहां पे अगर आप गौर करेंगे तो एक डिजाइन ऐसा बनाये कि दो पैर रखने की जगा बनाई हुई है लेकिन यह जो पैर रखने की जगा है इसमें कुछ ज्यादा मजा नहीं है क्योंकि आदमी ज्यादा करके पैर थोड़ा सा वाइड रखता है ताकि नीचे रखने के लिए असान हो ओके तो स्विच पर बनाएं ब्लहा जाते हैं भी कलिए एक्ठीच काफी इंडिकेटर का सुच है और बहुत धन्यवार के हैं आपधिपर सात में बहुत अंहीं चौनला कि मीरे लोगी इरीटेट हो जाते हुए उससे यह आपका लाइन Luigi से और यह लाइद भी बार मैं देख रहा हूं कि hero की कोई high-speed गाड़ी है जिसमें आपके पास mode selection के लिए कुछ भी नहीं है जो कि मेरे साब से बहुत बढ़िया चीज है मतलब आपको दिमाग लगाने की जुरूत नहीं है गाड़ी हमेशा eco mode में ही चलती है यह यह LCD display देख रहे हैं हम लोग अभी इस समय तो यहाँ पर आपको दिख रहा है speed का indication नीचे odometer है और यहाँ दाहिनी तरफ में आपके पास में दिख रहा है एक battery का बार जो कि दिखा रहा है कि battery कितनी बाकी है और साथ में उपर में एक voltage भी दिया हुआ है अभी इस समय बैटरी for example 52 volt के उपर में charging में लगी हुई है तो sticker आपको यह बता रहा है कि जब बैटरी की voltage 47 volt के नीचे चले जाए तो उस समय आपको चार्ज करना जरूरी है क्योंकि सिर्फ 10 km बाकी रह जाएंगे तो एक warning आ जाती है और फिर हम लोग में आपको दिखाएंगे एक और shot में कि यह जो बैटरी का बार है वो ब्लिंक होना शुरू हो जाता है तो उसका मतलब आपको एक signal मिलना शुरू है कि बैटरी खतम हो गई है यह feature हमें बहुत ही पसंद आया और hero को इस feature को बाकी सारे models में भी introduce करना चाहिए जहां तक गाड़ी का range का सवाल उठता है आप तो अगर आपका व्यवसाय है जिसमें आपको कुछ delivery करनी है और दिन के आपके 60-70 km running हो रहा है तो यह model आपके लिए बढ़िया रहेगा अब रेंज बढ़ाने के लिए company में काफी सारी चीज़े क्यों है चूटी-चूटी जो हमने ध्यान से दिखी हैं तो सबसे पहले तो टॉप स्पीड कम होने के विए से भी रेंज बढ़ जाती है जैसे कि आप बेरिंग के फ्रिक्शन कम हो गए है बैटरी का साइज बढ़ा दिया गया है तो यह सारी चीजों से आपका रेंज आपको मिल रहा है और एका छोटी चीज ऐसी भी है कि बैटरी का जो डबा है वह पहले स्टील में बनाये करता था बड़ा वाला बहार वाला जो डब है आजकल वह एफार पी में बनाना शुरू कर दिया है तो उससे भी फरक पड़ रहा है रेंज में थोला साही तो अब आ जाते हैं बैटरी के ओपर में जैसे कि आपको कहा था कि इस काड़ी की अनूखी दोनों बैटरी आप पैरलल में चार्ज कर सकते हैं अगर आपने दोनों चार्जर डिक्की के अंदर रख दिये तो आपकी डिक्की के जगा खतम ठीक है अब एक बैटरी जब आपकी खतम हो जाती है तो आपको दूसरी बैटरी ओन करने के लिए इस स्विच का इस्तमाल करन है तो यह अब इस सवाले बाटरी पे आ गया और यहां किया तो इस बाटरी पे आ अगर सभ्यें मैंने स्विचझ यहां पर लगाए हुआ है इस बाले पॉजेशन में तो मैं यह बैटरी निकाल करके घर पे चार्जि ह्न के लिए रख सकता हूं और गुमने जा सकता तो यह दोनों को दोरों बैटरिया मैं साथ लेगे जा सकता हूं तो अब आप देखेंगे कि यह हमारी 60 km जाने के बाद में बीटू बैटरी के ओपर हम पुरा काम चला रहे थे और बीटू बैटरी की वोल्टेज कम हो गये क्योंकि उसका चार्ज ऑल्मूस्ट खतम होने के लिए आया है तो बैटरी बार यहां पर ब्लिंक कर रहा है आपको एक सूचना दे रहा है कि भाईया मेरी बैटरी खतम हो गई है और अब आप देखिए जादू जैसे हमने टॉगल स्विच बीवान के ओपर ले लिया वैसे ही वोल्टेज बढ़ करके 53 वोल्ट हो गई और बैटरी आपकी फूल चार्ज है इस तरह से आप एक के बाद एक दोनों बैटरी का इस्तमाल कर सकते हैं याद करिए एक बैटरी पैरलल में नहीं लग रही है पहली बैटरी खतम होती है फिर आप दूसरी बैटरी शुरू करते इसका जो चार्जिंग का पोर्ट है यह अलग डिजाइन का है और यह डिजाइन नहीं देखा नहीं जी चिगोरी नाम का Hoşola नाम के एक नेकर आता है जिसम्यादा और इसको हम अंदर जब डालते हैं तो इतने अच्छे से जाती नहीं है यह जो प्लास्टिक के पार्ट्स हैं अंदर वाले FRP वाले कंपोज्ट हैं तो इसकी भी विट की क्वालिटी कुछ खास अच्छी नहीं है तो यह जो है यह प्लास्टिक कंपोनेट आपका FRP का बना तो FRP में आपको इतनी अच्छी क्वालिटी फिनिश की नहीं मिलती है यह अगर आप हम देखेंगे इसको भी निकालना तो यह देखिए अगर मैं पहले MCB आफ करता हूं यहां से यह मैंने MCB छुपा के रखा हुए अंदर यह मैंने MCB आफ किया और यह बैटरी चार्जिंग के लिए मैंने कनेक्टर निकालने कोशिश की यह देखिए दिक्कत होती है कनेक्टर निकालने में क्योंकि इसका जो माउंटिंग है कनेक्टर का कि वह इतना बढ़िया नहीं है उसकी माउंटिंग को भी आपको मैं दिखाने कोशिश करता हूं अभी यह देखिए यह ऐसे तरीके से इसी एफार पी के ओपर में में कनेक्टर माउंट किये गए हैं तो जादा स्थिर नहीं है इस वज़े से तो अगें यह भी एफार पी वाला पार्ट है आप देख रहे हैं ठीक है तो अगें क्वालिटी का थोड़ा सा इश्यू है यहां पे भी और यह अब दूसरा कनेक्टर निकाला मैंने देखिए 10-11 kg के आसपस वजन है इसका तो ढोने में इस तरह प्रॉब्लम नहीं है यह आपने चार्जिंग पर लगा दी दूसरी गाड़ी लेकर के चले गए लेकिन मेरा प्रेफरेंस यह रहेगा कि अगर आपको एक ही बैटरी निकाल के चार्ज करें तो ऊपर वाली निकालिए तो इतना जिप है कि गाड़ी उपर चड़ जाती है डबल सीट में स्पीड कम हो जाती है चड़ाई पर आप समझे लोग तीस के उपर जाना थो अगर एक साथ रहेंगे तो बाकी सिंगल स्पीड का एक फाइदा नुकसान भी है कई-कई बार हम लोग अगर लोग स्पीड पर चला रहे होंते हैं तो हम स्विच बदल करके थ्वा सा एक गाड़ी के बूस्ट में डाल देते हैं तो जब आपके पास वो आप्शन नहीं रहता है तो आपको एकी स्पी कि अग्रफली 60 से 70 प्रदिशत ये गाड़ी अब भारत में बन रही है और सुनने में आया है कि इसका जो बैटरी के असेमली अभी हीरो ने खुद लुदियाना के अपने फैक्टरी में करना शुरू कर दिया है तो गाड़ी की जो स्टील की चैसी है और टायर्स जो हैं मेट्रो के टायर लगे हुए गाड़ी में ये सारा made in इंडिया ही है के mode cost को justify कर सके अच्छा क्या है गाड़ी के बारे में सबसे बढ़िया रेंच मतलब अगर आपको एक ही कारण चाहिए ये गाड़ी खरीदने का तो होना चाहिए रेंच और मेरी सला ये रहेगी कि आपके पास जो डबल बैटरी है उसमें से आप एक बैटरी पर्मनेंट च जाना है दो शेरों के बीच में तो आप दोनों बैटरी अंदर रख सकते हैं चार्जिंग आपके पैरलल में दो चार्जर दिये हुए हैं जहां तक चार्जर का सवाल है इसके चार्जर जो लगाए हुए थोड़े से मिनको नॉन स्टेंडर लगे एक जो भी अभी हमने कारं क्या है शायद पैसे कम करने कोशिक कि heiß company नहीं पैसे बचाने कोशिक किया अंदर बैठ्री गपार्टमेंट के fitts आं फिनिशे मुझे कुछ suspension बढ़िया है, ride quality 0000 है, मतलब कुछ जादा मज़ा नहीं आया, पता निशाय टायर्स नेरो हैं या क्या है, लेकिन suspension में कोई दिक्कत नहीं है, खड़े वड़े में चले जाती है, गाड़े तो कोई दिक्कत आती नहीं है, 40 के speed पर मैं speed breaker के उपर चले जाता हूँ, तो इसमें कोई बिल्कुल की दिक्कत की बात नहीं है, और झाल, इसमें तो कि दिक्कत नहीं है, बात तो क्योंम, क्याहीं है उतने जadan ये क्योंको एड़े में में थिक्पिर povo दिक्ता अश्या है,